Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज हम आपको hijab cap बनाना बताएंगे बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से। तो यहाँ पर हमने इस तरीके का स्टिचवल, ये देखिए स्टिचवल कपड़ा लिया है और कपड़े के हमने तीन पार्ट किए हैं। तीनों पार्ट को हमने फोल्ड करके रखा है। तो ये वाले पार्ट को हमने साइड से फोल्ड किया है और इस वाले पार्ट को ऊपर से नीचे की तरफ फोल्ड किया है और इस वाले पार्ट को हमने सी साइड से फोल्ड किया है। तो इसी फोल्डिंग पोजीशन में हम मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो इस वाले पार्ट की हमने जो चौड़ाई रखी है वो साढ़े छः इंच रखी है, ये देखिए। और इस वाले पार्ट की चौड़ाई और ऊपर वाले पार्ट की चौड़ाई हमने सेम रखी है, यानी कि उसकी भी चौड़ाई हमने साढ़े छः इंच रखी है। अब लंबाई देख लेते हैं। तो लंबाई हमने यहाँ पर पाँच इंच रखी है और इसकी लंबाई हमने बारह इंच रखी है, ये देखिए। और इस वाले पार्ट की लंबाई हमने साढ़े सात इंच रखी है, ये देखिए। और चौड़ाई हमने इसकी साढ़े चार रखी है फोल्डिंग पोजीशन में, ये देखिए। तो इस वाले पार्ट को हम, इस वाले पार्ट को हम साइड में रख देते हैं और ये दोनों पार्ट को हम आपस में जॉइन कर लेंगे। तो जॉइन करने से पहले यहाँ इस कपड़े को हमने जहाँ से फोल्ड किया था यहाँ से काट कर हम अलग कर लेंगे, यानी कि कपड़े के दो हिस्से कर लेंगे, ये देखिए। अब इस वाले पार्ट को इस तरीके से हमें रखना है और दोनों पार्ट को ऊपर नीचे से जॉइन कर देना है, ये देखिए। यहाँ पर हमें सिलाई लगाकर जॉइन कर देना है। इसी तरह से हमें ये दूसरा पार्ट भी जॉइन कर देना है। अब हमें इस तरीके से कपड़े को रखकर आराम से इस तरीके से रखना है बराबर करके, और ऊपर से नौ इंच पर निशान लगाना है, ये देखिए। और नीचे से हम ढाई इंच पर निशान लगाएंगे यहाँ तक, ये देखिए। तो ये हमारा टाई वाला पोर्शन होगा, ये बांधने के लिए एक बत्ती टाइप की बन जाएगी। तो यहाँ से कपड़े को काट कर हम अलग कर देते हैं, ये देखिए। अब हम इसको ओपन करेंगे, ये देखिए, और ये चारों ओर हम इसके सिलाई लगा लेनी है, ये देखिए। तो यहाँ पर भी हमें सिलाई लगा लेनी है मोड़ते हुए, और आगे भी फ्रंट पर भी लगा लेनी है इस तरीके से। ये देखिए हम सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखिए हमने तीनों तरफ सिलाई लगा ली है और इस तरफ हमने इस तरीके से रखा है, ये देखिए। इस तरीके से रखकर हमें जो बीच सेंटर पर एक कट का निशान लगा लेना है। अब हमें इस वाले पार्ट को उठाना है और ये जो ऊपर की तरफ से हमें ये पहले तो हम बराबर करके रख लेते हैं और यहाँ से हम थोड़ा सा गोलाई दे देंगे और बीच सेंटर पर हम कट का निशान लगा दिया है, ठीक है। तो ये देखिए बीच सेंटर पर हमने इसमें भी कट का निशान लगाया है और जो उस वाले कट के निशान को हमें इस तरीके से रखना है। ये देखिए दोनों निशानों को इस तरीके से हम मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे। तो सिलाई हम बीच से लगाना स्टार्ट कर रहे हैं ताकि कपड़ा हमारा दोनों साइड में एक बराबर ही आए। ये देखिए, तो इसी तरीके से गोलाई देते हुए हम सिलाई लगा लेंगे।
अब सेम प्रोसेस से हमें उस तरफ से भी सिलाई लगानी है। ये देखिए यहाँ पर भी हम बीच से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और इस तरीके से लास्ट तक जाएंगे। ये देखिए अब यहाँ पर हमें इलास्टिक लगानी है। तो ये जो कपड़ा हमारा थोड़ा एक्स्ट्रा है यहाँ पर हम इस तरीके से इलास्टिक को रखेंगे और इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए अब यहाँ पर हम पक्का करके इस तरीके से इलास्टिक को खींचकर लगाते जाएंगे और एक्स्ट्रा इलास्टिक जो हमारी बचेगी उसको हम काट कर हटा देंगे। ये देखिए फ्रेंड, तो ये बैक पर हमारी इलास्टिक लग गई है। ये देखिए हमारा रेडी हो गया है hijab cap. बस हमें यहाँ पर फ्रंट पर लेस लगानी है, वो ऑप्शनल है, हम यहाँ पर लगा देते हैं जिससे इसकी खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ये जो जॉइंट है हमारा, यहाँ दो अंगुल नीचे से हम लेस लगाना स्टार्ट करेंगे क्योंकि लेस हमारी इतनी ही दिखेगी। और यहाँ से हम लेस लगाएंगे जो दूसरा वाला जॉइंट है उसके दो अंगुल नीचे तक के। तो फ्रेंड्स ये देखिए लेस लगा दी हमने और हमारा hijab cap अब रेडी हो गया है। फ्रेंड्स कैसी लगी हमारी टेक्निक हमको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा फ्रेंड्स, और बताइएगा कि नेक्स्ट टाइम आपको किस चीज़ का वीडियो चाहिए। और चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो।